दोस्तों, ये वोटर आईडी कार्ड का जो photo नज़र आ रहा है, ये photo किसी दूसरे बंदे का है, नाम मेरा है और photo किसी और का है। इसको कैसे change करेंगे आज के वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं। ऑनलाइन आप अपने मोबाइल से अपना photo का change कर सकते हैं, लेकिन कैसे किया जाता है आज के वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। चलिए मोबाइल से आपको बताते हैं कि कैसे आप अपना photo को change करेंगे।
प्ले स्टोर पे जा कर के आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा, जिस एप्लीकेशन का नाम है वोटर हेल्पलाइन। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये एप्लीकेशन आपने मोबाइल में आपको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया है, यहाँ से ओपन मैं कर रहा हूँ। आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करेंगे, कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। नीचे यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पे जा कर के आपको करना है क्लिक। आप यहाँ से अपना मोबाइल नंबर डाल करके रजिस्टर कर सकते हैं। मैं रजिस्टर कर चुका हूँ, इसलिए मैं यहाँ से लॉगिन कर रहा हूँ। लॉगिन करने के बाद आपको वोटर रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन नज़र आता होगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको करना है क्लिक। आपके सामने कुछ फॉर्म ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे फॉर्म नंबर एट पर जा कर के करना है क्लिक, कोई भी करेक्शन करने के लिए। तो फॉर्म नंबर एट पर जैसे मैं कर रहा हूँ क्लिक, तो हमारे सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे स्टार्ट वाले ऑप्शन पे करना है क्लिक। जैसे स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से पूछेगा आपके पास वोटर आईडी नंबर है। अगर आपके पास वोटर आईडी नंबर है तो आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे कर देंगे क्लिक। उसके बाद आप अपना स्टेट को सेलेक्ट कर लेंगे, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते होंगे। हम बिहार से हैं तो बिहार को सेलेक्ट कर लिए। वोटर आईडी कार्ड का जो नंबर होता है वो लिख करके फेच डिटेल्स वाले ऑप्शन पे करना है क्लिक। यहाँ पे आपको बताएगा कि आपका रिकॉर्ड है, अगर आप करेक्शन करना कुछ भी चाहते हैं तो प्रोसीड वाले ऑप्शन पे करें क्लिक। तो नीचे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, आपका पूरा डिटेल्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जैसे नाम, एज, जेंडर, पेरेंट्स नेम, सारे चीज़। उसके बाद इसमें कोई भी change करना चाहते हैं आप तो आपको नेक्स्ट करना होगा। फिर आपको यहाँ पे दोबारा नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर अगर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं देना चाहते हैं तो छोड़ दीजिए। सिर्फ आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे अब आपको करना है क्लिक। मेरे भाई जैसे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद से आपको यहाँ से पूछेगा कि क्या करेक्शन करना चाहते हैं। तो जो आपके आईडी है उसी में कोई गलत है तो करेक्शन करना चाहते हैं तो दो नंबर वाले ऑप्शन को क्लिक करके आपको फिर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या change करना चाहते हैं। जैसे मैंने नाम को change करना है, नाम के स्पेलिंग में मिस्टेक है, फादर्स के नाम में मिस्टेक है, और photo हमारा दूसरे लोगों का लग चुका है, तो photo को भी मुझे चेंज करना है। ये तीन ऑप्शन मैं सेलेक्ट करके उसके बाद से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे मैं कर रहा हूँ क्लिक। जैसे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा, जो भी आपका नाम का स्पेलिंग जो सही है, जो आपके आधार कार्ड पे है या जो भी डॉक्यूमेंट में है, वो सही सही आपका यहाँ पे नाम के डालना है, स्पेलिंग सही होना चाहिए जो आप चेंज करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे एक प्रूफ को अपलोड करना होगा, जैसे कि आप यहाँ से आधार कार्ड को भी अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आधार कार्ड का photo खींच करके रखा है, हम गैलरी में जा करके आधार कार्ड का photo यहाँ से हम अपलोड कर दिया। उसके बाद photo के लिए आप अपना photo भी अपलोड कर सकते हैं, सेम प्रोसेस से देखें photo भी मैंने अपलोड कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लेस का यहाँ पे दे सकते हैं, जैसे जिस जिला से जिला के नाम लिख करके आप डन करेंगे, आपके सामने प्रीव्यू का ऑप्शन आ जाएगा। आप एक बार पहले वाला और उसके नीचे जैसे जाएंगे तो आपका जो नया चेंज किए हैं उसका डिटेल्स पूरा शो करेगा। आप लोग यहाँ पे एक बार मैच कर लीजिए, नाम वगैरह सब चीज़ सही है, स्पेलिंग सही है, photo सही है। अगर सब चीज़ सही है, डॉक्यूमेंट जो लगाया है सब चीज़ दिखाई दे रहा है, तो कंफर्म वाले ऑप्शन पे आपको करना है क्लिक। उसके बाद फिर आपको जैसे कंफर्म पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर डन कर देंगे। डन करने के बाद आपका एप्लीकेशन यहाँ से सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। आपका एक रेफरेंस आईडी मिल जाएगा। इस रेफरेंस आईडी को आप कॉपी कर सकते हैं और कभी भी आप चेक कर सकते हैं कि आपका काम कहाँ तक हुआ है। चेक करने के लिए आपको यहाँ पे जा कर के करना है क्लिक और स्टेटस एप्लीकेशन पे। उसके बाद स्टेट को सेलेक्ट कर लेंगे, अपना रेफरेंस आईडी डालेंगे, सर्च करेंगे। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं फॉर्म मेरा सबमिट हो चुका है। उसके बाद बीएलओ अपॉइंटमेंट के लिए जाएगा, फील्ड वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद एक्सेप्ट हो जाएगा। पाँच से सात दिन में ये पूरा हो जाता है। आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। इस तरीके से आप अपना चेंज कर सकते हैं। Thank you.